दोस्तों आपने दुनिया भर में खतरनाक सड़के इंटरनेट पर या फिर वाइरल हुई वीडियो में जरूर देखी होंगी भारत में भी ऐसी कई खतरनाक सड़के हैं, जहां जाने पर हर पल मौत का खत्रा मंदराता रहता है यदि आप यहां गारी व्राइब कर रहे हैं या फिर सफर करने की सोच रहे हैं तो यह समझ लीजिए कि मौत हर पल आपके पीछे साय की तरह चल रही है खतरनाक खाए, खराब और टूटी गूई सड़के पहारों से पत्थरों का गिरने का खत्रा और किसी भी वक्त बारिश होने पर गारी का फिसलना आम बात है यहाँ पर जाने वाला शक्स या तो लोकल व्यक्ती हो सकता है या फिर एक ऐसा व्यक्ती जो ऐसी सड़कों पर चलने का आधी हो चुका हो फिलहाल हम आपको आज बता रहे हैं भारत की सबसे खतरनाक वाली साथ सड़कों के बारे में जिन्हें शायद भी जानते हो आप यहाँ की सड़के बर्फ से धकी हुई होती है कहां कब अचानक मोर पर खाई मिल जाए या फिर गर्धा मिल जाए इसका कोई भरोसा नहीं होता है जोजिला पास कुल 9 किलोमीटर का है लेकिन सफर करने के दौरान आपको हर वक्त यही महसूस होगा कि कहां कब मौत सामने आ जाए इसका कोई भरोसा नहीं बुस्खलंक बर्फ की कीचर या फिर खराब मौसम अक्सर लोगों को मौत के मूग में जाने का अहसास करा देती है महराश्ट्रा में नेरल मैथेरन रोड पर जाते वक्त पहारों के बीच कुछ जगहें घुमावदार और खतरनाक सड़क है ऐसी भयावेह मोर देखकर जरूर मौत का डर सता सकता है क्योंकि यदि ड्राइब करते वक्त अगर आप छोटी सी गलती करेंगे तो आपको सीधे मौत के मूग में जाना पढ़ सकता है यहाँ पर सपर के दोरान आपको गाड़ी बिलकुल धीरे चलानी होगी इतना ही नहीं चलान ज्यादा होने की वजह से गाड़ी के फिसलने का भी डर बना रहता है यदि आप ऐसी जगह पर ड्राइब नहीं कर सकते तो इन सरकों पर टेक्सी भी मिल जाती है जो की यहाँ ड्राइब करने में बिलकुल एक्सपट होते है भारत में खतरनाक सरकों में नेशनल हाइवे 22 का नाम सबसे पहले आता है यह एक ऐसा हाइवे है जिसे हाइवे 2 हेल के नाम से भी जाना जाता है यहाँ के भयानक मोर और दरावने चनल सीधे मौत का अहसास गिलाते है इतना ही नहीं उचायों से गिरने वाले विशाल पत्थर आपकी भी जान ले सकते है यह सरक न सिर्फ भारत में ही बलकि दुनिया के खतरनाक रास्तों में से एक मानी जाती है गारी चलाने वाला व्यक्ती जब भी यहां से गुजरता है तो उसकी जान अक्की हुई होती है क्योंकि ऐसा खतरनाक रास्ता कभी भी कहीं भी जान ले सकता है चान्गला की जादातर जगहें सालभर बर्फ से धकी हुई होती है यहां पर हमेशा भारतिय सेना मौजूद होती है क्योंकि अक्सर बर्फ गिरने की वज़ह से लंबा जाम लग जाता है और यहां की सड़के मोती बर्फ की चादर ओर लेती है जिसे दिन रात सेना के जवान रास्ते को साफ रखने में मदद करते है यहां पर जाते वक्त गरम कपड़े और दवाया जरूर साथ में ले जाना चाहिए यहां की थंडी हवाय आपके स्वास्थे को नुकसान पहुचा सकती है लेह मनाली हाइवे लेह मनाली हाइवे पर ड्राइविन करना सबसे कठिन और परेशानी का सामना करने वाला रूट कहा जाता है यहां की उचाई 13,000 फीट से ज़्यादा है जो की सबसे खतरनाक हाइवे में से एक है पहाणों पर बना यह हाइवे टूबे है जहां अकसर जाम की स्थिती बनी रहती है फ्रक और भारी भरकम वहन हमेशा यहां से गुजरती है फ्रक के पलटने की खबरे अकसर सुनाई देती है इतना ही नहीं फ्रक और चार वीलर की गाड़ियों में हमेशा समस्या आती रहती है सिक्किम में यह खतरनाक सड़क दुनिया भर में फेमस है लगभग 11,200 से ज्यादा उचाई वाले इस खतरनाक सड़क पर हर कोई जाने से घबराता है लेकिन यहाँ पर पहुँचने के बाद हिमालेयन की चोटी का व्यू बहुत ही शानदार दिखेगा उबर खाबर वाली यह सड़के देखकर आपका भी दिमाग चक्रा जाएगा यहाँ पर जाने के लिए स्पेशल परमिट की जरूरत होती है कमजोर हृदय वालों के लिए यह सड़क बिल्कुल भी नहीं है धर्ती पर सबसे उची मंदिरों में एक वालपराई तिरुपती घाट पर पहुँचना आसान नहीं है तिरुपती के इस घाट पर जाने के दोरान न सिर्फ खत्रा बना रहता है बलकि एक्सिडेंट होने की संभावना भी बनी रहती है यहाँ पर यदि आप सफर करना चाहते हैं तो आपको बेहत ध्यानपूर्वग ड्राइब करना होगा क्योंकि तिरुपती घाट का यह रास्ता खत्रों से भरा हुआ है तो दोस्तों यह थे भारत के साथ खतरनाक रास्ते अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कॉमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलना धन्यवाद